News Tak अब नए अंदाज में।
मुझे Omicron के Omicron के बारे में पता है। तो वो जानते हुए भी मैं कह रहा हूँ, भारत में तीसरी लहर नहीं आएगी। चलो तो क्या टीका लगवाने का फ़ायदा क्या? Omicron के खिलाफ तो चलता ही नहीं है।
हम्म क्योंकि क्योंकि वैक्सीन जो है वो बेसिकली कोरोना के गंभीर प्रभावों से तो हमें बचाती है, हमें हॉस्पिटलाइज्ड होने से बचा देती है, इसलिए हमें वैक्सीन लेनी।
तो हम तो होशियार। Perfect perfect I think all reporter should say that
देखिए, बसंती जो है वो रामपुर में है और जो गब्बर है वो तिरुवनंतपुरम में है, लेकिन अब गब्बर जो है वो बसंती को पकड़ने के लिए तिरुवनंत से सीधा रामपुर की फ़्लाइट ले रहा है, तो क्या करे, फ़्लाइट को बंद करवा दे? ये बातें मैं क्यों कह रही हूँ, दरअसल Omicron Variant कोरोना का वो साउथ अफ्रीका में मिला है और अब वो Omicron Variant जो है वो दस देशों में फैल चुका है। तो क्या ऐसे में हमें डरने की ज़रूरत है? क्योंकि ये कहा जा रहा है कि दिसंबर में कोरोना की तीसरी लहर आ रही है। इन तमाम सवालों का जवाब हम जानने की कोशिश करेंगे Dr Ravi Godse से। बहुत बहुत स्वागत है आपका News Tak पर सर।
नमस्कार। मैंने आज तय किया था कि शोले की बात करूँगा नहीं, सीधा आराम से साइंस की बात करूँगा, लेकिन बेचारा वीरो आपने मजबूर कर दिया। अभी साउथ अफ्रीका का वैक्सीनेशन कितना हुआ है पता है आपको? बहुत कम हुआ है।
हम्म।
23.8 फ़ीसद लोगों को दो टीके लगे हैं। 28.4 फ़ीसद लोगों को एक टीका लगा है कम से कम। पावर्टी भी काफ़ी है। जोहानसबर्ग में गया हूँ, एकदम डेंजरस जगह है you know बहुत प्रॉब्लम्स है। फिर भी वो कह रहे थे, वहाँ तो अभी आ गया Omicron ओ माय गॉड अभी देख लो सब तुम लोग, डॉक्टर रवि जैसे आशावादी लोग, अब तो आपकी बैंड बज गए, अब तो आ गया Omicron ओके दो हज़ार आठ सौ अट्ठावन केस थे साउथ अफ्रीका में, परसों, और कल आए दो हज़ार पाँच सौ तिरसठ, कम हो गए।
हम्म।
मतलब पहले 800-900 थे, अभी 2000 है, लेकिन साउथ अफ्रीका में अभी इलेक्शंस हुए थे, मैट्रिक का एग्ज़ाम हुआ था, वैक्सीनेशन कम है, लेकिन ये फैल नहीं रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ये जो सब आप दुनिया में आंकड़े सुन रहे हैं कि यहाँ पुर्तगाल में तेरह मिल गए, स्कॉटलैंड में छह मिल गए, जब भी नया, मैं आपका interview के पहले अभी देख रहा था न्यूयॉर्क टाइम्स, यहाँ भी नया देखो, जिधर देखो उधर एक मिल रहा है, you know यहाँ पे एक मिल गया, उधर जापान ने बंद किया, मोरक्को ने बंद किया, लेकिन वो लोगों को अपने आप पता चलना चाहिए ना, अगर डिसीज के केसेस बढ़ गए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो रहा है, सिर्फ़ ये ढूंढ रहे हैं तो मिल रहा है।
हम्म।
और एक आपने पूछा भी नहीं है, फिर भी अभी जल्दी से बोल देता हूँ, ये ज़रूरी नहीं है कि हर कोई उत्परिवर्तन खराब हो, वाल्मीकि ऋषि ने रामायण लिखी थी, लेकिन वाल्मीकि ऋषि पहले वाल्या कोळी हुआ करते थे, बड़े खूंखार डाकू थे। तो वाल्या कोळी का वाल्मीकि भी हो सकता है। अगर अफ्रीका में ये बहुत संसर्गजन्य है अगर, और वो लेकिन ज्यादा सीरियसली बीमार नहीं करता लोगों को, मामूली फ्लू की तरह है, तो मैं कहता हूं ऐसी बात करनी नहीं चाहिए बेबाक, अफ्रीका के लिए अच्छा है, काफी तादाद में लोगों को हो जाएगा, ठीक है, ठीक हो गए, हो गया तो। अगर वो आपको सीरियसली इल नहीं, हमको कैसे पता है कि ये आपको सीरियसली इल करेगा, ज्यादा सीरियसली इल करेगा, इसका कोई स्टडी है ही नहीं। वो कह रहे थे 8 नवंबर को पहला केस आया था, तो अभी वैक्सीन चलेगी या नहीं चलेगी वो सब पता नहीं है ना।
हम्म।
तो ओमिक्रॉन के बारे में कोई भी कुछ बता नहीं सकता। तो अगर अच्छा नहीं बता सकता तो बुरा भी नहीं बता सकता। लेकिन एक बात मैं आपको कह देता हूं बड़े आत्मविश्वास के साथ, बाद में आप दूसरा सवाल पूछिए।
हम्म।
मार्च 2021 में मैंने कहा था तीसरी लहर नहीं आएगी। मैं अकेला था, सब हंस रहे थे मेरे ऊपर, आपके शो पे ही था कि डेल्टा के वजह से यो हो 8 लाख केस आएंगे, 5000 लोग मरेंगे, बच्चे को वहां से, सब कुछ चल रहा था।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमने कहा था तीसरी लहर नहीं आएगी डेल्टा के वजह से, नहीं आई, सितंबर अक्टूबर नवंबर में नहीं आई। उस टाइम पे मुझे पता नहीं था ओमाइक्रॉन के बारे में, ठीक है, आपको भी पता नहीं था, वर्ल्ड हेल्थ और किसी को भी पता नहीं था।
हम्म।
आज मुझे ओमाइक्रॉन के Omicron के बारे में पता है, तो वो जानते हुए भी मैं कह रहा हूं भारत में तीसरी लहर नहीं आएगी।
क्या Omicron से खतरा है? क्या उससे डरने की जरूरत है?
Omicron को सिर्फ हमसे नहीं लड़ना है, उसको डेल्टा से भी लड़ना है, क्योंकि डेल्टा भी उसके साथ जूझ रहा है ना।
हम्म। हम्म।
तो डेल्टा है वो आपका बटुआ मारता है, और Omicron शायद आपका गला घोटता हो, शायद नहीं, ओके, लेकिन जिसके पास बटुआ नहीं है उसका गला नहीं घोटेगा। तो डेल्टा ने काफी सारे, ऑलमोस्ट सारे भारत लोगों, भारतीय लोगों का बटुआ मार चुका था डेल्टा। तो जिनके पास डेल्टा है उनको कोई डरने की जरूरी नहीं है। भारत का प्रतिकार नैसर्गिक प्रतिकार शक्ति के जो कोविड होने के बाद आती है उससे हुआ है, और उससे म्यूटेशन से भी प्रोटेक्शन होगा, अभी ऐसा मुझे लगता है, और मैं सही हूं। क्यों? मार्च 2020 में डेल्टा था क्या? नहीं था, राइट? ओरिजिनल कोविड था। डेल्टा काफी बदला हुआ था। मार्च 2021 में जब दूसरा लहर ने कहर मचा दिया था इंडिया में, उनमें कितने लोग थे कि जो सीरियसली इल हुए थे जिनको ओरिजिनल कोविड हुआ था? लगभग कोई नहीं।
हम्म।
तो डेल्टा आने के एक साल पहले जो इन्फेक्शन हुआ था, नेचुरल इन्फेक्शन, उसने उन्हें डेल्टा से बचा दिया। सो नेचुरल इन्फेक्शन से जो इम्यूनिटी मिलती है वो सबसे बेहतर होती है। फिर भी टीका लगवाना चाहिए।
के दिमाग में ये भी है कि जब टीका लगाने के बावजूद भी कोरोना हो रहा है और जो Omicron Variant पर जो स्टडीज सामने आई हैं, शुरुआती स्टडीज, उनमें ये कहना है कि दोनों वैक्सीन लगाने के बावजूद ये कोरोना हुआ है, तो हमसे भी लोग सवाल ये पूछते हैं तो फिर क्यों वैक्सीन लगाएँ अगर फिर भी कोरोना होना है तो?
दो डोज लेने के बाद कोविड होना ये कोई बोलने की बात ही नहीं है, हो ही सकता है, क्योंकि कोवैक्सीन या कोविशील्ड की मानो एफिकेसी सेवेंटी परसेंट थी ओरिजिनल कोविड के खिलाफ, डेल्टा के खिलाफ शायद पचास फीसद होगी, मतलब वन इन टू चांस है ही आपको कोविड होने का।
हम्म।
सो, क्या मुझे वैक्सीन लेने के बाद कोविड हो सकता है? अरे वो डेल्टा भी हो सकता था, one in two coin toss chance था, लेकिन आप अस्पताल नहीं पहुंच रहे थे, उसकी वजह से लहर नहीं आ रही थी।
hmm. हम्म।
तो ये जो वैक्सीनेशन जिन्होंने लिया है, जिनको प्रतिकार शक्ति है, उनका Omicron से बचाव थोड़ा शायद कम होगा, लेकिन फिर भी बचाव होगा।
हम्म।
और इसकी एक वजह मैं बोल देता हूं आपको, जो जो हंसा मामी और गोपी चाचा जिनके पैर पकड़ के हमको टी, पहला टीका दिया था, वो दूसरे टीके के लिए नहीं आएंगे और फिर वो Omicron का शिकार बन जाएंगे।
हम्म।
तो आज जो हम कर रहे हैं उसकी वजह से भविष्य में प्रॉब्लम आ जाएगी।
हम्म।
तो आपको टीका लेना है। अमेरिका ने कल Omicron पे बड़ी बात की और वो बात के एंड में उन्होंने कहा इसीलिए हमको टीके लेने हैं, Omicron आ रहा है इसलिए टीके लेने हैं।
हम्म।
तो ऐसा नहीं कि टीकों के Omicron के खिलाफ टीके नहीं चलेंगे तो हम फिर क्यों टीके ले लें।
हम्म।
और ऐसे कोई काफी लोग हैं जिन्होंने टीके नहीं लिए और वो लेना भी नहीं चाहते, और उनके हाथ में बड़ा हथियार है व्हाट्सएप का, तो कुछ भी बकवास उधर फैलाते रहते हैं, तो उनके हाथ में एक नया हथियार मिल गया, चलो तो क्या टीका लगवाने का फायदा क्या, Omicron के खिलाफ तो चलता ही नहीं है, तो हम तो होशियार।
हम्म। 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 क्योंकि क्योंकि वैक्सीन जो है वो बेसिकली कोरोना के गंभीर प्रभावों से तो हमें बचाती है, हमें हॉस्पिटलाइज्ड होने से बचा देती है, इसलिए हमें वैक्सीन लेनी।
Perfect perfect, I think all reporter should say that कि vaccine very good very smart, वो हमको सीरियस डिसीज से बचाती है।
हम्म। बिल्कुल।
तो ये अभी बात, अभी कुछ मैं अभी टीवी शो पे,
लेकिन इसके लेकिन इसके बाद फिर मेरा ये सवाल है कि महाराष्ट्र के जो स्वास्थ्य मंत्री हैं राजेश टोपे, वो कह रहे हैं कि दिसंबर में तीसरी लहर आ रही है और महाराष्ट्र में तो आ ही रही है, और हमने देखा है कि महाराष्ट्र से ही पहली और दूसरी लहर की शुरुआत भी पूरे देश भर में हुई थी, तो क्या वाकई में तीसरी लहर आ रही है? क्योंकि आपने तो कई समय पहले बोल दिया था कि तीसरी लहर नहीं आ रही है।
तो अगर कोई भी बोलता है तो उनसे पूछो सितंबर में आने वाली थी उसका क्या हुआ, अक्टूबर में आने वाली थी उसका क्या हुआ, नवंबर में आने वाली थी उसका क्या हुआ।
हम्म। हम्म।
और वो कहते हैं कि लहर आएगी लेकिन इतनी तीव्र नहीं होगी, तो फिर उसको लहर क्यों बोलते हो?
हम्म। हम्म।
अगर वो घोड़े पे नहीं बैठता, वो तंबाकू नहीं खाता, वो गोली नहीं चलाता और वो कहता है इतना सन्नाटा क्यों है भाई, तो उसको गब्बर क्यों कहते हैं? उसको एक हंगल बोलो ना।
हम्म।
तीसरी लहर, उसको लहर बोलने की क्या जरूरी है? और तो एक्सपर्ट हो तो सिर्फ ये प्रेडिक्ट करके फायदा क्या है कि इतने लोग मरेंगे, लहर आएगी।
हम्म, बिल्कुल।
आप आज क्या कर रहे हो? अभी लोगों को कह रहे हैं सावधानी बरता है, ठीक है।
हम्म। हम्म।
तो मेरा एक दोस्त है जिसने दो टीके लिए हैं, हमेशा मास्क पहनता है, दोस्तों को नहीं मिलता, किसी के गले लगे हुए दो साल बीत गए।
हम्म।
वो अभी और क्या सावधानी बरताएगा? उसकी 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 तरफ से मैं गवर्नमेंट को एक सवाल पूछता हूं। बच्चों का स्कूल एक दिसंबर को चालू होने वाला है, दो दिन में।
हम्म।
बच्चों का वैक्सीन कब आ रहा है?
बिल्कुल।
अट्ठारह साल के नीचे लोगों का वैक्सीन।
हम्म।
हमको सावधानी बरताने को कह रहे हैं, हमने कर लिया दो साल, बच्चों का वैक्सीन कब आ रहा है?
हम्म।
वो कह रहे हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन बोलेगा।
हम्म।
बच्चे किसके हैं, हमारे हैं या वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के हैं?
हम्म। हम्म।
तो बच्चों का वैक्सीन का बोलो ना क्या हो रहा है।
तो क्या ये Omicron Variant के बारे में अब ये कह सकते हैं कि आ, क्या ये समय है, क्योंकि आपके अमेरिका में हो चाहे यूरोप के कई देशों में Booster Dose शुरू कर दी गई है या फिर बच्चों की वैक्सीन शुरू कर, कर दी गई है, तो आपको लगता है कि भारत में भी अब इसको लेकर चाहे वो Booster Dose हो या बच्चों की वैक्सीन को लेकर जो कदम है वो जल्दी उठाने चाहिए, या फिर यही समय है?
तीन महीने पहले उठाने चाहिए थे।
हम्म।
जब आपने वो सुना नहीं, ठीक है, अभी जो हो गया सो हो गया, तो भविष्य की तरह आशा की तरह देखेंगे।
तो क्या तो क्या लेट हो गया है ये कहेंगे आप? हम्म। हम्म।
जो बूस्टर का लोड अभी मत ले लो। मैंने काफी एट Dr Godse रवि, अरे मेरा ट्विटर हैंडल ही बोलना भूल गया, एट Dr Godse Ravi वन पे मेरे ट्विटर पे मैंने ट्वीट भेजा है, Omicron के बावजूद भी तीसरी लहर नहीं आएगी।
हम्म। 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 हम्म।
ऑडियो ठीक है ना?
बिल्कुल ठीक है, मुझे तो बिल्कुल ठीक लग रहा है।
तो Omicron के बावजूद भी तीसरी लहर नहीं आएगी, ये मैंने ट्वीट भेजा है।
हम्म। हम्म।
अभी भारतीयों को बूस्टर का लोड लेने की जरूरी नहीं है, क्योंकि भारत में काफी नैसर्गिक इन्फेक्शन हुए थे।
हम्म।
जब हमारे चार लाख केस आ रहे थे, हर केस के पीछे छिपे पचास लोग खड़े थे, तो दो करोड़ लोग रोज संक्रमित हो रहे थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
जिन लोगों को कोविड का नैसर्गिक संक्रमण हुआ है उनको शायद बूस्टर की जरूरी नहीं है, सिर्फ एक कैटेगरी को छोड़ के।
हम्म।
जिन हेल्थ केयर वर्कर्स ने कोविशील्ड के दो डोज चार हफ्ते के फासले से लिए हैं, उनका प्रभाव थोड़ा कम होता है।
हम्म।
तो उनमें से जिन लोगों को आरटीपीसीआर पॉजिटिव कोविड नहीं हुआ था, उन लोगों को अगर कोवैक्सीन का एक बूस्टर दे दिया तो बेहतर रहेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
बाकी डरने की जरूरी नहीं है। हमारा टांगा रामगढ़ पहुंच चुका है।
यूरोप जो है वो इस वक्त इतनी कोरोना की मार क्यों झेल रहा है? क्योंकि उसने तो पहली लहर भी देखी है, दूसरी लहर भी देखी है, हमसे ज्यादा लहरें उसने देखी है, यानी कि कोरोना के कोरोना उसने बार बार देखा है, भारत से ज्यादा बार देखा है, लेकिन इसके बावजूद भी वहां इतनी ज्यादा कोरोना की मार क्यों है, वो भी तब जब वहाँ पर वैक्सीनेशन जो है वो हमसे कहीं ज़्यादा है।
यूरोप का जब हम कहते हैं वैक्सीनेशन कहीं ज़्यादा है तो एवरेज वैक्सीनेशन ज़्यादा है।
हम्म।
ईस्टर्न यूरोप में बहुत कम है, बल्गेरिया में थर्टी फोर परसेंट है, रशिया में थर्टी सिक्स है, जर्मनी में सिक्सटी नाइन, फ्रांस में सिक्सटी एट, यूके में सिक्सटी एट।
हम्म। हम्म हम्म। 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 हम्म।
तो काफ़ी फ़र्क है, ईस्टर्न यूरोप में काफ़ी फ़र्क है उनका एवरेज।
हम्म।
और अगर ये साउथ अफ्रीका न्यूज़ नहीं आता तो हम लोग यूरोप की बात करते होते।
बिल्कुल बिल्कुल।
क्या आपको लगता है यूरोप की लहर Omicron की वजह से आई है? नहीं, यूरोप की लहर तो पहले ही चालू थी।
हम्म। डेल्टा। हम्म।
यूरोप की लहर अनवैक्सीनेटेड लोगों की वजह से आ रही है। वैक्सीनेटेड लोगों को भी डेल्टा हो सकता है, वो भी काफ़ी कम फ़ीसद में, लेकिन वो सीरियस इल हो सकते हैं, मर भी सकते हैं, लेकिन बहुत कम तादाद है।
हम्म। हम्म।
लेकिन जर्मनी, ऑस्ट्रिया जैसे देशों में थर्टी फ़ीसद ऐसे लोग हैं जो वैक्सीन लेंगे ही नहीं, उनको लेनी ही नहीं है।
हम्म। तो फिर मेरा आखिरी सवाल यह है कि चाहे वो Omicron Variant हो या फिर कोरोना की तीसरी लहर के बारे में बात हो, क्या आ, सही उपाय रहेंगे? और इसके अलावा सवाल यह है कि जो भारत सरकार ने भी अब ट्रैवल को लेकर जो पाबंदियाँ हैं उसे थोड़ी बहुत करनी अब शुरू कर दी है, जैसे कि क्वारंटीन करने के लिए और इस तरीके के जो कदम उठाए हैं। कई विशेषज्ञ ये मानते हैं कि ट्रैवल बैन नहीं करना चाहिए, जो कि अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों ने और इसराइल जैसे देशों ने साउथ अफ्रीका के खिलाफ कर दिया। तो आप क्या मानेंगे, क्या ट्रैवल बैन सही है या और दूसरे इसके साथ साथ ये कि उपाय क्या क्या होने चाहिए?
ट्रैवल बैन जब तक देश करता है तब तक देर हो चुकी होती है, ऑलरेडी फैला चुका होता है।
हम्म।
और अगर इतना इन्फेक्शियस है, मेरा ये मानना है कि lockdown प्रोलॉन्ग्स द पैंडेमिक.
हम्म।
पहले ठीक था वेव को रोकने के लिए, अभी टीके भी हाथ में, नेचुरल इम्यूनिटी है, पैक्सलोविड करके दवा आया है, मर्क का भी दवा आया है, अब लाइफ चालू होनी चाहिए।
हम्म हम्म
किसी गरीब आदमी को जो रोजी रोटी के लिए बाहर पड़ता है, उसके चार साल के बेटे के लिए कमाने को, उसको क्या फ़र्क पड़ता है उसको ओमाइक्रॉन हुआ है, Omicron हुआ है या डेल्टा हुआ है।
डेल्टा हम्म।
अगर नाम से काम से फ़र्क नहीं है तो नाम से फ़र्क क्यों हो? ये बार बार ये डिफरेंट म्यूटेशन की बात क्यों करे?
हम्म।
अभी इंडिया महफूज है, खुश रहो, स्वस्थ रहो, मस्त रहो, ओके?
हम्म।
और जो चालू है वो चालू रखो। मैं मेरे फॉलोअर्स को कभी नहीं कहूँगा कि मास्क मत डालो या कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर, मतलब जो भी कर रहे हैं वो जो गवर्नमेंट बोल रहा है वो करो।
हम्म।
लेकिन लोगों की तरह से मेरी अथॉरिटीज को रिक्वेस्ट है, आप थोड़ा इंटेलिजेंट अप्रोप्रिएट बिहेवियर करो।
हम्म।
अभी 18 साल के नीचे की वैक्सीन दे दो, जो हेल्थ केयर वर्कर्स ने चार हफ़्ते के फासले में कोविशील्ड दिया है उनको बूस्टर ऑफ़र करो, मर्क का स्टॉक पाइल करो, फाइजर पिल को, पैक्सलोविड को अप्रूवल देके उसका स्टॉक पाइल करो, बाकी सब चालू करो, खोल दो और मस्त रहो।
हम्म। हम्म।